गीता रामायण पढ़ने से भागवत प्राप्ति हो सकती है, जो कि ब्रह्मा ब्राह्मण द्वारा लिखा गया है, ब्रह्मांड द्वारा लिखा गया है, ब्रह्म या फिर ब्राह्मण द्वारा लिखा गया है। अच्छा शुभम, कुछ भी पढ़ने से भागवत प्राप्ति नहीं हो सकती है। ज्ञान जिसको हम बोलते हैं, बुद्धत्व जिसको हम बोलते हैं, वो घटना आपके जीवन में तब घटती है जब आप के जीवन में प्रैक्टिकली कुछ घटना शुरू होता है। और बल्कि इसका उल्टा होता है शुभम, जितना आप पढ़ लेते हो उतना आपके लिए डिफिकल्ट हो जाता है, उतना आप जो है अपनी Enlightenment से, अपने बुद्धत्व से, अपनी जागृति से जो है दूर चले जाते हो। क्योंकि जो आप पढ़ रहे हो वहां पे शब्द है, और जो असली जो बात है वो मन के पार जाने की बात है। अच्छा, जब मैं मन के पार जाने की बात बोल रहा हूँ, थोड़ा सा मन को समझा देता हूँ, नहीं तो फिर वो कंफ्यूजन रहेगी। मन का अर्थ होता है जहां पे जो आपका एक सोचने का एक सॉफ्टवेयर जो आपको दिया गया है, एक आपके मन, मन जो है वो collection of ideas, thoughts, conditionings, patterns, प्रारब्ध, पैटर्न्स, डीएनए, सारा कुछ जो है मन के अंदर इकट्ठा होता है। जो आपकी बॉडी है वो हार्डवेयर है, ठीक है, और जो आपका मन है वो एक सॉफ्टवेयर है, जिसको हम Enlightenment बोलते हैं, जिसको हम बुद्धत्व बोलते हैं, वो एक प्रयास है अपने मन के पार जाने का, अपने इस सॉफ्टवेयर के बियॉन्ड जाने का। तो जितना आप जो है इस सॉफ्टवेयर को स्ट्रॉन्ग करोगे, जितना आपके शब्द आपके स्ट्रांग हो जाएंगे, उतना आप मन की जो है जकड़ में आ जाओगे। और आप जितने आप सिंपल हो जाओगे, जितना आप कहीं ना कहीं जो है, बल्कि मजे की बात यह है कि जो गुरु लोग होते हैं वो कहते हैं कि हम पढ़े लिखे नहीं हैं, हम बेपढ़े हैं, हम गवार हैं। उनका ये मतलब नहीं है कि वो उन्होंने जो है गीता नहीं पढ़ी, उन्होंने जो है भागवत नहीं पढ़ी, उन्होंने ये सब कुछ नहीं पढ़ा, उन्होंने सब कुछ पढ़ा है। लेकिन जब वो एक्चुअली में जब वो हो गए, जो उनका होना है वो बिल्कुल कोरा है, वहां पे कोई शब्द नहीं है। इसलिए शब्दों से तो कभी तुम नहीं जान पाओगे, लेकिन जब तुम शब्दों के पार जाना शुरू करते हो, जो कि ध्यान के जरिए जो है वो घटना घटती है, तब जो है आप अपने आप को जानना शुरू करते हो।